हेलो, नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम प्राचीन काल में भौतिकी का प्रारंभ के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने रसायन शास्त्र, भौतिक विज्ञान के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। देखिएगा, इन वीडियो में से एक आधा क्वेश्चन पक्का आता है तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, वीडियोज को बार-बार देखें ताकि आपकी, आपको एग्जाम में हेल्प मिल सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं प्राचीन काल में भौतिकी का प्रारंभ। प्राचीन भारतीयों ने विज्ञान के साथ-साथ प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में महत्वपूर्ण प्रगति की। इसका प्रारंभ हमें प्रागैतिहासिक काल से ही दिखाई देता है। इससे तात्पर्य पाषाण काल से है, जिसका विभाजन पूर्व, मध्य तथा उत्तर अथवा नवपाषाण काल में किया जाता है। और इन पाषाण काल के बारे में हम अच्छे से पहले वीडियो बना चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और पाषाण काल के बारे में पढ़िएगा। इस काल में पाषाण प्रौद्योगिकी का खूब विकास हुआ। आदि मानव ने पाषाण से विविध प्रकार के उपकरणों का निर्माण किया। पाषाण काल के प्रमुख उपकरण कोर, फ्लेक तथा ब्लेड हैं। उपकरण बनाने के लिए कोई उपयुक्त पत्थर चुना जाता था, फिर उस पर किसी गोल मटोल पत्थर के हथौड़े के समान चोट की जाती थी, जिससे उसका एक छोटा खंड निकल जाता था। इस विधि से कई छोटे-छोटे टुकड़े निकल जाते थे तथा बचे हुए आंतरिक भाग को बार-बार चोट करके अभीष्ट आकार का तैयार कर लिया जाता था। इसी, इसे ही कोर कहते थे, जबकि अलग हुए टुकड़ों को फ्लेक कहा जाता था। इनके किनारों पर बारीक घिसाई करके उन्हें धारदार, धारदार बना दिया जाता था, जो ब्लेड कहलाते थे। कुछ के निर्माण में अत्यंत उन्नत प्रौद्योगिकी के दर्शन होते हैं। पाषाण निर्मित प्रमुख उपकरण हैं गड़ासा तथा खंडक उपकरण, हैंड्स एक्स तथा क्लीवर, खुरचनी, बेदनी, तक्षणी, बेधक आदि। ठीक है, पूर्व पाषाणकालीन मानव ने पत्थरों की कटाई, घिसाई आदि के द्वारा अभीष्ट उपकरण बनाने में दक्षता प्राप्त कर ली थी। मध्य पाषाण काल में अपेक्षाकृत छोटे उपकरण तैयार किए गए, जिन्हें लघु पाषाणोपकरण कहा जाता है। इस काल के मानव ने प्रक्षेपास्त्र तकनीक के विकास का प्रयत्न किया। यह एक महान प्रौद्योगिक क्रांति थी। इनकी धार अत्यंत तेज बनाई जाती थी। मध्य पाषाणकालीन उपकरण अर्धचांद्रिक, छिद्रक, बेदनी, ब्लेड तथा ब्यूरिन आदि हैं, जो चार्ट, चालसडनी और एगेट पत्थरों में से बने हैं। नवपाषाण काल तक आते आते मनुष्य का तकनीकी ज्ञान और विकसित हो गया था।
अब मनुष्य ने पाषाण फलकों से गढ़ाई, घिसाई तथा उन पर पॉलिश करके अभिष्ट उपकरण तैयार कर लिए। पाषाण के साथ साथ अस्थियों एवं सींगों से भी उपकरण तैयार किए जाते थे। इनमें अभिष्ट उपकरण तैयार कर लिए। पाषाण के साथ साथ अस्थियों एवं सींगों से भी उपकरण तैयार किए जाते थे। इनमें सबसे प्रमुख पॉलिशदार पत्थर की कुल्हाड़ियां हैं, जो देश के विभिन्न भागों से बड़ी मात्रा में पाई गई हैं। ये विविध आकार प्रकार की हैं। कुछ में तिकोना दस्ता लगा रहता था तथा बड़ी बड़ी स्कंधित भी होती थी, जबकि कुछ के किनारे अंडाकार तथा हत्थे नुकीले होते थे। इस प्रकार प्रौद्योगिकी का विकास पाषाण काल में हो चुका था। पत्थर से वस्तुएं बनाने का उद्योग कालांतर में अत्यंत विकसित हो गया था। पाषाण प्रौद्योगिकी के बाद हम धातु प्रौद्योगिकी का विकास पाते हैं। धातुओं में मनुष्य ने सर्वप्रथम तांबे का प्रयोग किया, उसके बाद कांसा तथा अंत में लोहे का प्रयोग किया। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं सबसे पहले किस धातु का प्रयोग भारत में हुआ, वह है तांबा। और तांबे के बाद कांसा आया, कांसे के बाद में लोहा आया था। बहुत समय तक मनुष्य ने तांबे तथा पत्थर के उपकरणों का साथ साथ प्रयोग किया। इसी कारण इस अवस्था को ताम्रपाषाणिक कहा जाता है। यह संस्कृति प्राग हड़प्पा, हड़प्पा तथा उत्तर हड़प्पा काल तक फैली हुई है। प्राग हड़प्पाई संस्कृति के लोग तांबे के उपकरणों में कुल्हाड़ियों, चाकू, चूड़ियों, मुद्रिकाएं, कंकण आदि का प्रयोग करते थे। इनका निर्माण अत्यंत सूक्ष्मता एवं सफाई के साथ किया गया है। लोग तांबे को पिघलाने की कला जानते थे। हड़प्पा संस्कृति में हम अत्यंत उन्नत तकनीक धातु क्रम का विकास पाते हैं। यहाँ के विभिन्न स्थानों से तांबे तथा कांसे की बनी हुई वस्तुएं प्राप्त होती हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि समाज में कांस्य शिल्पियों का कोई महत्वपूर्ण संगठन कार्यरत था। वे प्रतिमाओं और बर्तनों के अलावा कई प्रकार के औजार और हथियार भी बनाते थे। मूर्तियों का भी निर्माण किया जाता था। मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य नर्तकी की मूर्ति धातु शिल्प का सर्वश्रेष्ठ नमूना है। इसके अलावा इस सभ्यता में हमें बड़े पैमाने पर पाषाण फलकों का उत्पादन, मनका उद्योग, सेलखड़ी की आयताकार मुहरें बनाने का उद्योग, इष्टि का उद्योग आदि के भी सुविकसित होने का प्रमाण मिलता है। सैंधव सभ्यता के बाद भारत के विभिन्न क्षेत्रों में हमें विकसित ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों के दर्शन होते हैं। इनमें ताम्र धातु का व्यापक प्रयोग हुआ। तांबे को घरों में पिघलाकर वस्तुएं बनाने के साक्ष्य मिलते हैं। राजस्थान का क्षेत्र ताम्र धातु उद्योग का सर्व प्रमुख केंद्र था। यहाँ के एक पुरास्थल आहाड़ का अपर नाम ताम्बवती अर्थात तांबे वाली जगह भी मिलता है। इसी के समीप गणेश्वर नामक स्थान से बड़ी मात्रा में तांबे के उपकरण मिलते हैं। इनमें अंगूठियाँ, चूड़ियाँ, कुल्हाड़ियाँ, सुरमा लगाने की सलाइयाँ, चाकू के फल, कंगन आदि हैं। इसके अलावा पूर्व में बंगाल से पश्चिम में गुजरात तथा दक्षिण में आंध्र प्रदेश से उत्तर में उत्तर प्रदेश तक के विशाल भूभाग से 40 से भी अधिक ताम्र निधियाँ प्राप्त होती हैं। इनमें अंगूठी, सबर तथा खंती, टेकदार कुल्हाड़ी, मूठ वाली तलवार, हारपून, बसूली, श्रृंगिका तलवारें, मानव आकृतियाँ आदि हैं। इन सबसे पता चलता है कि अब देश के विभिन्न भागों में धातु प्रौद्योगिकी काफ़ी विकसित एवं लोकप्रिय हो गई थी। लगभग 1200 ईसा पूर्व के आसपास मध्य और पश्चिमी भारत से ताम्रपाषाणिक संस्कृतियों का विलोप हो गया। इसके बाद लोह धातु का प्रचलन हुआ। ईसा पूर्व छठी शताब्दी अथवा बुद्ध काल में गंगा घाटी में नगरों का तेजी से उत्थान हुआ। इसे द्वितीय नगरीकरण कहा जाता है। इसके पीछे लोहे तकनीक का विकास भी उत्तरदायी था। पहले केवल युद्ध के उपकरण ही लोहे से तैयार किए जाते थे। मगध क्षेत्र में कच्चा लोहा आसानी से प्राप्त हो जाता था। यहाँ के लोहार लोहे के अच्छे अच्छे हथियार बना लेते थे, जो मगध के शासकों को सहज में सुलभ थे। जैन ग्रंथों से पता चलता है कि अजातशत्रु ने प्रथम बार वज्जिसंघ के साथ युद्ध में रथ, मुसल तथा महाशिला कंटक जैसे विध्वंसकर अस्त्रों का प्रयोग किया था। ये अवश्य ही लोहे के बने रहे होंगे। मगध साम्राज्यवाद को विकसित एवं सुदृढ़ करने में लोहा तकनीक का भी हाथ रहा है। युद्ध संबंधी अस्त्र शस्त्रों के साथ साथ अब गंगा घाटी में बड़े पैमाने पर लोहे से कृषि में काम आने वाले उपकरण भी तैयार किए जाने लगे। इनकी सहायता से वनों की कटाई कर अधिकाधिक भूमि कृषि योग्य बनाई गई तथा प्रभूत उत्पादन होने लगा। उत्पादन अधिशेष ने नगरीकरण को पुष्ट किया। मालवा, पूर्वी भारत तथा दक्षिणी भारत के विभिन्न भागों में लोहा तकनीक का तेजी से विस्तार एवं विकास हो गया। तकनीकी ज्ञान नगरीय एवं ग्रामीण अर्थव्यवस्था की उन्नति का मुख्य आधार सिद्ध हुआ। लोहारों ने कड़े से कड़े औजार बनाना प्रारंभ कर दिया। देश के विभिन्न भागों में समृद्ध लोहे की खानें थी। इस्पात का निर्माण भी होने लगा। बरार में माहुरझारी के एक बृह एक वृहत पाषाणिक स्थल से लोहे की एक ऐसी कुल्हाड़ी मिलती है जिसमें छह प्रतिशत कार्बन की मात्रा है। इसे इस्पात ही कहना पड़ेगा। इस्पात बनाने की कला सर्वप्रथम भारत में ही विकसित हुई। इस्पात निर्मित तलवारें पूरे विश्व में बेजोड़ थी। भारत ईसा पूर्व चौथी शताब्दी तक इनका निर्यात विश्व के अन्य देशों को करने लगा था। मौर्य काल में पाषाण एवं लोहा प्रौद्योगिकी का खूब विकास हुआ। अशोक के एकात्मक स्तंभ पाषाण तराशने की कला की उत्कृष्टता के साक्षी हैं। लगभग 50 टन वजन तथा 30 फीट से अधिक की ऊंचाई वाले स्तंभों को पाँच छः सौ मील की दूरी तक ले जाकर स्थापित करना तत्कालीन अभियांत्रिकी कुशलता की सूच, को सूचित करता है तथा आज के वैज्ञानिक युग में भी आश्चर्य की वस्तु है। इसी प्रकार का एक अन्य उदाहरण सुदर्शन झील का निर्माण है। इस काल के पुरास्थलों से लोहे के औजार, हथियार भारी संख्या में मिलते हैं। चित्रित धूसर मृद भांड के प्रयोक्ता लोहा उपकरणों से भली भांति परिचित थे। यह संस्कृति लोहा तकनीक के विकास को सूचित करती है। मौर्योत्तर काल प्रौद्योगिकी प्रगति की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण माना जा सकता है। महावस्तु में राजगृह नगर में निवास करने वाले 36 प्रकार के शिल्पियों अथवा कामगारों का उल्लेख मिलता है तथा मिलिंद पनह में पचहत्तर व्यवसायों का उल्लेख है, जिनमें लगभग 60 विभिन्न प्रकार के शिल्पों से संबंध थे। आठ शिल्प सोना, चांदी, सीसा, टिन, तांबा, पीतल, लोहा तथा हीरे जवाहरात जैसे उत्पादों से संबंधित थे। इससे सूचित होता है कि धातु कर्म के क्षेत्र में पर्याप्त निपुणता हासिल कर ली गई थी। विशेष रूप से लोहा ढलाई का तकनीकी ज्ञान काफी विकसित हो गया था। पेरिप्लस के अज्ञात नामा लेखक ने एबिसिनिया के बंदरगाहों में भारत से आयात की जाने वाली वस्तुओं की जो सूची दी है, उनमें लोहा तथा इस्पात का प्रमुखता से उल्लेख किया गया है। प्रौद्योगिकी प्रगति के परिणाम स्वरूप ईसा की प्रथम तीन शताब्दियों में नगरीकरण अपने उत्कर्ष की पराकाष्ठा पर पहुँच गया। इसके बाद लोहा धातु आम उपयोग की सबसे महत्वपूर्ण वस्तु बन गई। गुप्त काल की प्रौद्योगिक प्रगति से दृष्टि से नगण्य नहीं रहा। गुप्त काल है वह भी प्रौद्योगिक प्रगति की दृष्टि से नगण्य नहीं था, इसमें भी प्रौद्योगिक प्रगति हुई थी। अमरकोश में लोहे के लिए सात नाम दिए गए हैं, पाँच नाम हल के फाल से संबंधित है। मेहरौली लौह स्तंभ से सूचित होता है कि लोहा कर्म का तकनीकी ज्ञान अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँच गया था।
इस पर मात्र मैग्नी, मैग्नीज ऑक्साइड की पतली परत चढ़ाकर इसे जंग रहित बना दिया गया है। दुर्भाग्यवश इसके बाद इस तकनीक विकास को समझने के लिए हमारे पास कोई स्रोत नहीं है। इसमें लगी पॉलिश आज भी धातु वैज्ञानिकों के लिए आश्चर्य की वस्तु बनी हुई है। इस प्रकार का स्तंभ एक सदी पूर्व विश्व के किसी भी ढलाई घर में बन पाना संभव नहीं था। इस समय बहुसंख्यक कांस्य कृतियों का भी निर्माण हुआ। सुल्तानगंज, जो बिहार में स्थित है, से प्राप्त महात्मा बुद्ध की लगभग साढ़े सात फुट ऊंची एक टन भार वाली कांस्य प्रतिमा उल्लेखनीय है। धातु प्रौद्योगिकी के सुविकसित होने का प्रमाण सिक्कों तथा मुहरों की बहुलता में देखा जा सकता है। धातु विद्या को चौसठ कलाओं से सम, में सम्मिलित कर लिया गया। अनेक स्थानों पर निपुण धातुकर्मी निवास करते थे। बहुमूल्य धातुओं एवं पत्थरों से आभूषण तैयार करने का उद्योग भी प्रगति पर था। जहाजरानी उद्योग की भी उन्नति हुई। सुप्रसिद्ध कलाविद आनंद कुमार स्वामी के अनुसार यह पोत निर्माण का महानतम युग था। प्रौद्योगिकी का विकास गुप्तोत्तर काल में भी हुआ। यद्यपि विज्ञान तथा शिल्पकारिता में कोई क्रांतिकारी परिवर्तन नहीं हुआ। कृषि की उन्नति तथा व्यापक आधार प्राप्त कर लेने के फलस्वरूप सिंचाई तकनीक उन्नत हो गई थी। राजतरंगिणी में खोया नामक इंजीनियर का उल्लेख है, जिसने झेलम तट पर बांध बनवाया तथा नहरें निकलवाई थी। चंदेल तथा परमार शासकों के काल में बड़ी बड़ी झीलों तथा तालाबों का निर्माण किया गया था। अधिकतर सिंचाई रहट, जिसको अरघट भी कहा गया है, से की जाती थी। विविध प्रकार के उद्योग धंधे विकसित अवस्था में थे। शिल्पकारों तथा व्यापारियों की अनेक श्रेणियां थी। खानों से धातुएं निकाली जाती थी तथा उनसे उपकरण एवं बर्तन, आभूषण, अस्त्र शस्त्र आदि तैयार किए जाते थे। साहित्यिक तथा पुरातात्विक दोनों ही प्रमाण लोहा तकनीक के सुविकसित होने के प्रमाण देते हैं। तेरहवीं शताब्दी के संग्रह रस रत्न समुच्चय में लोहे की कई किस्मों का उल्लेख किया गया है, जैसे कि मुंड, तिक्षा, कांत आदि। प्रत्येक के कई उपभेद भी मिलते हैं। इनसे सूचित होता है कि लोहा तकनीक के क्षेत्र में उच्चकोटि की निपुणता प्राप्त कर ली गई थी। बड़ी बड़ी सहतीरों का निर्माण किया जाने लगा था, जैसा कि इस काल के मंदिरों को देखने से पता चलता है।
युद्ध संबंधी अस्त्र शस्त्र भी बहुतायत में निर्मित किए जाते थे। कुछ क्षेत्रों में सफ़ेद चमचमाती तलवारें बनवाई, बनाई जाती थी। बनारस, मगध, नेपाल, सौराष्ट्र तथा कलिंग के कारीगरों ने तलवार बनाने में दक्षता प्राप्त कर रखी थी। अन्य धातुओं में सोना, कांसा, तांबा आदि से आभूषण, उपकरण एवं बर्तन बनाने का उद्योग भी काफ़ी विकसित था। कांसे की ढलाई कर सुंदर सुंदर मूर्तियाँ तैयार की जाती थी। मूर्ति बनाने वाले को रूपकार तथा पीतल का काम करने वाले कर्मकार को पीतलहार कहा जाता था। चर्म उद्योग भी प्रगति पर था। मार्को पोलो नामक यात्री गुजरात के अद्भुत एवं सुविकसित चर्म उद्योग का उल्लेख करता है। वहाँ के शिल्पी लाल तथा नीले चमड़े से सुंदर सुंदर चटाइयाँ बनाते थे, जिन पर पशु पक्षियों के चित्र बने होते थे। पाषाण एवं काष्ठ प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भी उन्नति हुई। वास्तुशास्त्र के ग्रंथ अपराजितपृच्छा से पता चलता है कि प्रत्येक नगर में पाषाण पर काम करने वाले दक्ष शिल्पी निवास करते थे। बढ़ई लकड़ी का पर नक्काशी करके सुंदर सुंदर वस्तुएँ तैयार करते थे। उत्तर भारत के समान दक्षिण भारत की प्रौद्योगिकी के विकास की दृष्टि से अत्यधिक समृद्ध रहा। सिंचाई के लिए भी तो जो बहुसंख्यक तालाबों एवं बांधों का निर्माण करवाया गया, उनमें उच्च कोटि की अभियांत्रिक कुशलता दिखाई देती है। इसका उत्कृष्ट उदाहरण कावेरी नदी तट पर चोल राजाओं द्वारा श्री रंगम टापू के नीचे बनवाया गया बाँध है, जो 1240 मीटर लंबा और 12 से 18 मीटर चौड़ा था। संपूर्ण दक्षिण में विविध प्रकार के शिल्प एवं उद्योग धंधे प्रचलित थे। वस्त्र उद्योग, नमक उद्योग, मोती, सीप आदि के व्यवसाय सभी प्रगति पर थे। दक्षिण के विभिन्न भागों से बहुसंख्यक पाषाण मंदिर तथा मूर्तियाँ मिलती हैं, जिनमें नाना प्रकार की नक्काशी की गई है। इससे पाषाणकालीन तकनीक के समुन्नत होने का प्रमाण मिलता है। पल्लव तथा चोलकालीन चोलकालीन कलाकृतियाँ उच्चतम तकनीकी प्रगति की सूचक हैं। इस प्रकार प्राचीन भारत के विभिन्न कालों में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय प्रगति हुई। कुछ क्षेत्रों में भारतीय ज्ञान विज्ञान को विदेशियों ने भी ग्रहण किया तथा उसकी प्रशंसा की। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने प्राचीन कालीन भारत में जो प्रौद्योगिकी का विकास हुआ उसके बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को बार बार देखें और हमारे YouTube channel IndiaOldDays पर इसी प्रकार से बने रहें।